हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। APS यानी कि ARMY PUBLIC SCHOOL से वैकेंसी आई है और सीएसबी फेल, जिनका सीएसबी क्लियर नहीं हुआ है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल ऑनेस्टी के साथ बता देता हूं, सैलरी आपको कम दी जाएगी। देखिए, दो तरह से ARMY PUBLIC SCHOOL में भर्तियां आती है, एक होता है एलएसबी और एक होता है, वेट मैं कलर चेंज कर लेता हूं ताकि आपको चीज़ें क्लियरली दिखे। देखो, सबसे पहले एक होता है एलएसबी जिसमें जो है सैलरी कम दी जाती है, वही recruitment आई है। दूसरी है सीएसबी। अब देखिए, मैं आपको बताता हूँ एलएसबी ज्वाइन करना क्यों ज़रूरी है। आप यहाँ काम कर लोगे ना तो आपके पास वर्क एक्सपीरियंस आ जाएगा, तो अगले साल जब आप सीएसबी के बाद यहाँ पे जाओगे तो they will definitely consider you, आपके पास एक्सपीरियंस भी हो जाएगा, तो वेटेज हो जाएगा। अगर आपके आसपास से recruitment आती है तो definitely you should apply and appear तो इंटरव्यू में करना ही चाहिए आपको, ताकि इंटरव्यू का जो है फियर वो खत्म हो जाए। बाय द वे, अगर इंटरव्यू का फियर आपको खत्म करना है तो आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो, हमारे कोर्स में इनरोल करा सकते हो। कोर्स की डिटेल्स मैं आपको बता दूं, छः सेशन आपको यहाँ पे दिया जाएगा। इस छः सेक्शन में आपके बॉडी लैंग्वेज पे काम किया जाएगा, क्रॉस क्वेश्चन को कैसे आंसर करते हैं, इसके अलावा आपको डेमोन्स्ट्रेशन कैसे देना है, टीएलएम का कैसे यूज़ करना है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट को कैसे टैकल करना है, तो ये सारी बातें आपको बताएगी, बताई जाएगी। इसमें ड्रेसिंग सेंस क्या होना चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग आपको इस कोर्स में बता दिया जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे आप मुझे मेल कर सकते हो। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I MITHUN SINGH, वहाँ से आप कनेक्ट हो सकते हो। फाइव हंड्रेड रुपीज़ इस कोर्स की फी रखी गई, जो कि बहुत ही मिनिमम है, ताकि आप अफोर्ड कर सको। और जूम मीटिंग या फिर गूगल मीटिंग के माध्यम से जो है आपको ये लाइव सेशन जो है दिया जाएगा, ताकि आप अच्छे से अपने आप को तैयार रख पाओ। ऑलराइट, उन्नीस दो दो हज़ार चौबीस इसकी आखिरी डेट है। तो चलिए मैं आपको पीडीएफ रख देता हूँ। ये देखो पीडीएफ इनका रहा। बाय द वे, अलग अलग जगह से recruitment आ रही है, तो नीचे कमेंट करके अपने जगह का नाम जरूर लिखें, आप किस जगह से इस वीडियो को देख रहे हैं, तो जब भी वहां से recruitment आएगी आपके आसपास से तो आपको बताया जाएगा। अब देख लेते हैं कुछ वैकेंसीज के बारे में। तो देखिए, PGT chemistry, PGT physics, PGT business studies, accountancy की recruitment है, पीजीटी इंग्लिश की recruitment है, पीजीटी इकोनॉमिक्स की, पीजीटी मैथमेटिक्स की recruitment है। यानी कि पीजीटी में लगभग लगभग सभी सब्जेक्ट का recruitment आपको देखने को मिलेगा। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, फिफ्टी परसेंट के साथ आपका पोस्ट ग्रेजुएशन हो, पोस्ट ग्रेजुएशन होना जरूरी है। और यहाँ पे देखो इन्होंने बीएड भी रखा है, जी हाँ बीएड भी रखा है, बैचलर्स डिग्री फिफ्टी परसेंट के साथ, और पोस्ट ग्रेजुएशन जो है फिफ्टी फाइव के साथ रखा है। अगर ग्रेजुएशन में नहीं है तो आप जो है इसके आगे साथ, इसके साथ आगे बढ़ सकते हो। अब देखिए टीजीटी के लिए कौन कौन से सब्जेक्ट है, English, Hindi, social science, science, maths और कंप्यूटर साइंस की recruitment आई हुई है। और कंप्यूटर साइंस के लिए बीएड की ज़रूरत नहीं है। तीनों साल आपका ग्रेजुएशन में सेम सब्जेक्ट होना चाहिए जिसके लिए आप अप्लाई करने जा रहे हो। लेकिन सोशल साइंस वाले में देखिए हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस में से आपका हिस्ट्री या ज्योग्राफी होना जरूरी है। दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट आपका जरूर से जरूर होना चाहिए। साइंस की बात करें तो बॉटनी, जूलॉजी और केमिस्ट्री और फिजिक्स में से कोई दो होना चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस, इस वाले जो कॉम्बिनेशन को है ये देख लेना, तभी आप अप्लाई करना। आगे देख लेते हैं, इसके अलावा टीजीटी फिजिकल एजुकेशन की भी recruitment आपको देखने को मिलेगी।
PRT की भी recruitment है और PRT के लिए देखिए इन्होंने जो है डीएलएड या बी एक्चुअली यहाँ पे बीएड को भी कंसिडर किया गया, ये भी आप याद रख लेना। और सीटेट जो है यहाँ पे रखा गया है, सीटेट भी आपका होना चाहिए। देख लेते हैं TGT वाले में सीटेट है अथवा नहीं, तो यहाँ से देख लो, यहाँ पे आप देख पाओगे, देखो यहाँ पे इन्होंने क्या रखा है बात, यहाँ पे देख पाओगे, ये प्रेफर करेंगे, याद रखना सीएसबी या फिर जो सीटेट है उसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये प्रेफर करेंगे। अगर आपके पास सीटेट है तो ये आपको कंसीडर करेंगे। अगर आपके घर के आसपास है तो यू शुड डेफिनेटली अप्लाई, आपको जरूर से जरूर अप्लाई करना चाहिए। नॉन टीचिंग पोस्ट की बात करें तो यहाँ से आप जो है कुछ और भी लैब इंस्ट्रक्टर की है, IT supervisor की है, कंप्यूटर लैब टेक्नीशियन, फार्मामेडिक्स की recruitment है, साइंस एंड कंप्यूटर लैब की है, वॉच एंड वार्ड की भी recruitment आपको देखने को मिल जाएगी। आखिरी डेट की अगर मैं बात करूं तो 19 फरवरी 2024 की recruitment है। आई मीन यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। अब ये वैकेंसी कहाँ से आई है तो वेट ए मिनट, मैं आपको पहले, हाँ ये देखा, सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट भी आपको बनाना है, ठीक है। किसके नाम से? ARMY PUBLIC SCHOOL CLEMENT TOWN के नाम से। आप जो है पेबल एट में क्लीमेंट टाउन लिख दोगे। ऑलराइट, अब मैं देख लेता हूं इंटरव्यू की जो टेंटेटिव डेट है, यहाँ पे इन्होंने बता दिया है कि सेकेंड मार्च 2024 को इंटरव्यू भी आपका कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि आपको इंटरव्यू के कॉल लेटर के इंतजार में रहने की जरूरत नहीं होगी। एप्लीकेशन फॉर्म इन्होंने अपने साथ ही अटैच कर दिया है। एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करके, आई मीन जब आप ये जो है पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल करा दिया जाएगा, वहां से जो है आप इसे भर सकते हो। आई है कहाँ से? ARMY PUBLIC SCHOOL CLEMENT TOWN Dehradun से ये recruitment आई है। आप यहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। फिर से दोहरा देता हूँ, इंटरव्यू वाले कोर्स में एनरोल कराने के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना है और आप जो है इंटरव्यू वाले कोर्स में एनरोल हो जाओगे। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी आपको दिख रही होगी, yourmithunsingh@gmail.com पे आप मुझे मेल कर सकते हो। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. Video को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.